हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर विकास बघेल और आप सभी का मैं अपने चैनल Ayurveda एंड मेडिसिन में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे स्वास्थ्य सूत्र पार्ट सेवन के बारे में। हम आपको रोजाना दस नए नियम बताते हैं जो कि आपके जीवन को अच्छा बनाने में मदद करेंगे, आपके स्वास्थ्य को अच्छा रखेंगे और आपके जीवन को भी लंबा बनाएंगे। तो एक एक करके इनके बारे में जानते हैं। गर्मियों में धूप से आकर कभी भी आपको तत्काल स्नान नहीं करना चाहिए, ना ही आपको हाथ पैर और मुंह एक साथ धोना चाहिए। थोड़ी देर के लिए आपको वेट करना है। जब आपका पसीना सूख जाए और आपके शरीर का तापमान नॉर्मल हो जाए तभी आप स्नान करें। इससे आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, आपको किसी प्रकार की सर्दी खांसी जुकाम की दिक्कत नहीं रहेगी और आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ जाएगी। दूसरा नियम जानते हैं, देर रात तक जागना और सुबह देर तक सोते रहना आंखों और स्वास्थ्य के लिए हितकर नहीं रहता है। इसलिए कभी भी आपको रात के समय ज़्यादातर जागना नहीं चाहिए और सुबह आपको नॉर्मल उठ जाना चाहिए पाँच या छः बजे के आसपास। तीसरा नियम जानते हैं, अधिक अगर आप फैटी डाइट खाते हैं, किसी प्रकार से आप धूम्रपान का सेवन करते हैं या फिर आप मांस का सेवन करते हैं तो ये आपके हृदय के लिए नुकसानदायक हो सकता है। यह आपके ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है और वसायुक्त खाना खाने से आपका मोटापा बढ़ता है। धूम्रपान करने से लंग्स पर बहुत ज़्यादा बुरा इफेक्ट पड़ता है और मांसाहारी भोजन से दिल के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। चौथा नियम जानते हैं, नियमित रूप से अगर आप व्यायाम करते हैं तो आपकी शारीरिक क्षमता बढ़ती है, शरीर में हानिकारक तत्वों की मात्रा घटती है। नियमित रूप से अगर आप योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, कम फैटी डाइट लेते हैं, नियमित रूप से दिनचर्या करते हैं तो सभी प्रकार के रोग अपने आप ही खत्म हो जाएंगे और आपका जीवन भी स्वस्थ हो जाएगा। पांचवा नियम जानते हैं, तंबाकू, शराब, चरस, अफीम, गांजा यह जहर से भी ज़्यादा खतरनाक हैं। नशीले पदार्थ सेवन करने से धन और स्वास्थ्य दोनों से हाथ धोना पड़ सकता है। छठा नियम जानते हैं, नियमित रूप से समय पर प्रातः जागकर सो जाने पर, इसके साथ समय पर भोजन करने से और सोने से व्यक्ति हमेशा स्वस्थ रहता है, संपन्न रहता है और वह बुद्धिमान बनता है। सातवां नियम जानते हैं, भोजन करने के बाद लघु शंका करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है क्योंकि इससे आपका गुर्दे स्वस्थ रहते हैं, किडनी की किसी प्रकार की बीमारी नहीं होती है। नंबर आठ जानते हैं, हमेशा आपको सही मुद्रा में चलना चाहिए, बैठना चाहिए, इसका आप हमेशा प्रैक्टिस करते रहें। चलते समय पैरों को कभी भी घसटते हुए ना चलें, ठोड़ी को आगे निकाल कर या झटका देकर कदम नहीं रखना चाहिए। बैठते समय पीठ सीधी रखकर बैठना चाहिए, इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहता है, सभी प्रकार की दिक्कतें खत्म हो जाती हैं।
नौवां नियम जानते हैं, धूप, वर्षा और शीत में हमेशा अपने आप के शरीर को बचाना चाहिए। इन तीनों के अति सेवन से आयु कम होती है और आपको कई प्रकार के रोग भी घेर लेते हैं। दसवां नियम जानते हैं, अत्यधिक भीड़ भाड़ और सीलयुक्त स्थान पर स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा ठीक नहीं रहता है। तो जितना हो सके भीड़ भाड़ वाले इलाके में आपको नहीं जाना चाहिए और जहाँ पर सीलन होती है उस स्थान को भी आपको ज़्यादा ग्रहण नहीं करना चाहिए। ये थे दोस्तों दस नियम। आपको जो नियम अच्छे लगे उनको आप अपनाएं। मैं तो आपसे कहूँगा दस के दस नियम आपको अपनाने चाहिए। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। इसलिए दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके साथ ही दोस्तों आप सभी से हमारी एक गुजारिश है, इस वीडियो को कम से कम दस लोगों तक शेयर करें ताकि जिनको भी स्वास्थ्य संबंधी किसी प्रकार की दिक्कत है या फिर जो अपने आप को स्वस्थ रखना चाहते हैं, अपने जीवन को लंबा जीना चाहते हैं, उनके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो इस वीडियो को देखेंगे और हमेशा स्वस्थ रहेंगे। हमेशा स्वस्थ रहो, मस्त रहो। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।